सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। बीए सेकेंड ईयर के प्रयोगात्मक मनोविज्ञान से हम आज Unit-5 से एक टॉपिक का अधिगम करने वाले हैं। इस टॉपिक का नाम है ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग या अधिगम अंतरण। प्रशिक्षण या अधिगम अंतरण जो है वह एक महत्वपूर्ण संप्रत्यय है, एक महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है जिस पे कई तरीके की रिसर्चेस और एक्सपेरिमेंट्स हो चुके हैं। और अधिगम अंतरण से विद्यार्थियों यह तात्पर्य है कि यदि आपने पहले कोई कौशल सीखा है, उस कौशल का वर्तमान कौशल को सीखने पर यदि प्रभाव पड़ता है तो उसे हम अधिगम अंतरण कहते हैं। जैसे कि आपके स्क्रीन्स पर ये जो डेफिनेशन दे रखी है उसमें भी लिखा है, अधिगम अंतर पर अंतरण से तात्पर्य है कि पहले सीखे गए कौशल का वर्तमान कौशल को सीखने पर पड़ने वाला प्रभाव। जैसे यदि कोई व्यक्ति ट्रक चलाना सीखकर कार चलाना सीखता है तो ट्रक चलाना सीखने से यदि कार चलाना सीखने की प्रक्रिया प्रभावित होती है तो इसे हम प्रशिक्षण अधिगम अंतरण की संज्ञा देते हैं। तो जैसा हम उदाहरण में देख रहे हैं कि यदि आपने कोई कौशल पहले सीखा है और उसका, उस कौशल का प्रभाव आज सीखे गए प्रशिक्षण पर या आज सीखे गए किसी कौशल पर पड़ता है तो उसे हम क्या कहेंगे, अधिगम अंतरण। और यहाँ पर जो एग्जाम्पल दिया गया है उसमें यह बताया गया कि यदि आपने किसी को ट्रक चलाना आता है और वह कार चलाना सीखता है तो ट्रक चलाने की सीखने की जो प्रक्रिया है वह कार चलाने की सीखने की प्रक्रिया पर प्रभाव डालती है। इससे कार चलाने की जो प्रक्रिया है वो प्रभावित होती है और इसे ही हम अधिगम अंतरण की संज्ञा देते हैं। इसे हम दूसरे उदाहरण से भी समझ सकते हैं, जैसे कि यदि कोई व्यक्ति टू व्हीलर चलाना चाहता है या सीखना चाहता है तो यदि उसने पहले साइकिल चलाना सीख रखा होगा तो उसे स्कूटर चलाने में या बाइक चलाने में आसानी होगी। और ये जो स्किल उसने कौशल पहले सीख रखा है साइकिल चलाना, वह उसको आज जो वर्तमान में सीख रहा है उसमें उसको उससे हेल्प मिलेगी। तो अधिगम अंतरण या ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग का मतलब यही हुआ कि जो आपने पहले कोई कौशल सीख रहा, सीख रखा है उसका आज के सीखे गए कौशल पर प्रभाव जो पड़ता है उसे ही हम ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग कहते हैं।
अंडरवुड ने 1966 में अधिगम स्थानांतरण का अर्थ वर्तमान प्रक्रिया पर पूर्व अनुभवों का प्रभाव को बताया। अंडरवुड ने यह बताया कि प्रशिक्षण अंतरण या अधिगम अंतरण का अर्थ है कि वर्तमान प्रक्रिया पर जो वर्तमान में आप सीख रहे हैं उस पर पूर्व अनुभवों का क्या प्रभाव पड़ता है, उसे ही हम अधिगम स्थानांतरण कहते हैं। इसी प्रकार हिलगार्ड तथा एटकिंसन ने भी 1967 में बताया कि अधिगम स्थानांतरण में एक क्रिया का प्रभाव दूसरी क्रिया पर पड़ता है। जैसा कि मैंने अभी आपको उदाहरण से समझाया कि अगर आपने साइकिल चलाना सीखा है तो इसका प्रभाव जो है आपके स्कूटर चलाने की सीखने की प्रक्रिया पर पड़ता है। तो एक क्रिया का प्रभाव दूसरी क्रिया पर पड़ना ही अधिगम अंतरण है। उपरोक्त परिभाषाओं के आधार पर यह कहा जा सकता है कि स्थानांतरण पूर्व में सीखे गए व्यवहार का वह प्रभाव है जो वर्तमान में सीखे जा रहे व्यवहार पर पड़ता है। तो अब हम इसे समराइज करके ये कह सकते हैं कि ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग जो है वह पूर्व में प्रीवियसली जो आपने व्यवहार सीखा है उसका वर्तमान में सीखे गए व्यवहार पर जो इफ़ेक्ट पड़ता है उसे हम ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग कहते हैं। अधिगम अंतरण से यह स्पष्ट है कि सीखने के अंतरण में पहले सीखा गया कौशल बाद में सीखे जाने वाले कौशल पर प्रभाव डालता है। इससे हमें यह स्पष्ट हो रहा है कि जो हमने पहले सीखा है उसका प्रभाव बाद में सीखने वाले कौशल पर पड़ता है। ये जो प्रभाव है वह दूसरे कार्यों पर, जो भी कार्य आप सीख रहे हैं उस पर तीन प्रकार से पड़ता है। पहला प्रकार क्या है? धनात्मक अंतरण या हम इसे कहते हैं पॉजिटिव ट्रांसफ़र। दूसरा है ऋणात्मक अंतरण या नेगेटिव ट्रांसफ़र और थर्ड है शून्य अंतरण या ज़ीरो ट्रांसफ़र। तो जो आपने पहले सीखा है उसका प्रभाव दूसरे सीखे गए कौशल पर तीन तरीके से पड़ता है, जो हमने यहाँ पर देखा, positive, negative and zero transfer.
अब घनात्मक अंतरण क्या है? यदि पहले सीखा हुआ व्यवहार वर्तमान में सीखे जा रहे व्यवहार में सहायक होता है तो इस प्रकार का अंतरण घनात्मक अंतरण कहलाता है। जैसा कि इसकी परिभाषा से स्पष्ट हो रहा है कि यदि हमने जो चीज़ सीखी है, पूर्व में सीखी गई जो कौशल है, वह बाद में सीखे गए कौशल पर पॉजिटिव इफ़ेक्ट डालता है तो उसे हम धनात्मक अंतरण कहते हैं। जैसे यदि किसी व्यक्ति को हिंदी भाषा सीखने के बाद भोजपुरी भाषा को सीखने में उससे मदद मिलती है तो यह धनात्मक अंतरण का उदाहरण होगा। इसे आप और किसी भी तरीके से भी आ, मतलब एग्ज़ाम्पल में ले सकते हैं। जैसे यदि आपने हिंदी भाषा सीखी है और हिंदी भाषा के बाद आप संस्कृत भाषा सीख रहे हैं तो हिंदी सीखी गई जो भाषा है वो आपके संस्कृत सीखी गई भाषा में क्या करेगा? सहायक होगा। इसलिए यह धनात्मक अंतरण है। दूसरा है ऋणात्मक अंतरण। यदि पहले सीखा हुआ व्यवहार वर्तमान में सीखे जा रहे व्यवहार में बाधक होता है या बाधा डालता है तो उसे हम ऋणात्मक अंतरण कहेंगे। तो अगर सीखा गया व्यवहार बैरियर उत्पन्न करता है सीखे गए, दूसरे सीखे गए व्यवहार में तो उसे हम ऋणात्मक अंतरण कहते हैं या नेगेटिव ट्रांसफ़र कहते हैं। और इसका एग्ज़ाम्पल हम बता सकते हैं कि यदि कोई संस्कृत भाषा सीख कर अंग्रेज़ी भाषा सीखेगा तो उसे उसमें क्या होगी? मुश्किलें लगेंगी, क्योंकि संस्कृत और हिंदी भाषा बिल्कुल ही अलग है। तो यहाँ पर पहले सीखी गई जो कौशल है, जो कि संस्कृत भाषा है, वह दूसरे सीखी गई भाषा, जिसे हम इंग्लिश कह रहे हैं, अगर वो सीखता है तो उसमें उसे बाधा महसूस होगी और इसे ही हम ऋणात्मक या नेगेटिव ट्रांसफ़र कहते हैं। शून्य अंतरण या ज़ीरो ट्रांसफ़र। कुछ परिस्थितियाँ इस प्रकार की हो सकती है कि पहले सीखे गए व्यवहार का वर्तमान में सीखे जा रहे व्यवहार पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता और इस प्रकार के स्थानांतरण को हम शून्य अंतरण कहेंगे। ये इस व्यवहार में क्या होगा विद्यार्थियों कि आपने जो पहले सीखा है कौशल, उसका आज जो सीख रहे हैं उस पर किसी भी प्रकार का कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा, इसलिए हम इसे शून्य अंतरण या नेगेटिव सॉरी, ज़ीरो ट्रांसफ़र कहेंगे। तो विद्यार्थियों, आपने इस अध्याय में अधिगम अंतरण या ट्रांसफ़र ऑफ़ लर्निंग किसे कहते हैं और ट्रांसफ़र ऑफ़ लर्निंग के क्या इफ़ेक्ट पड़ सकते हैं वह आपने अध्ययन किए। सभी विद्यार्थियों को इस वीडियो को ध्यान से सुनने के लिए और देखने के लिए धन्यवाद।